नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Vrat Tyohar Totke, मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। क्या आप जितनी मेहनत करते हैं उतनी आर्थिक उन्नति आपकी हो रही है? क्या आपके व्यवसाय नौकरी से जो आप धन पैसे कमाते हैं वो आपके पास रुकते हैं? अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो कहीं इसके जिम्मेदार आप खुद तो नहीं? क्या आपने अपने घर में रखी अलमारी या व्यवसाय पर रखी tijori पर नजर दौड़ाई है? क्या आपने उसकी दिशा देखी है? अगर नहीं देखी तो आज का ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बेहद जरूरी है। इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि इस वीडियो में मैं वो पूरी जानकारी आपको देने जा रही हूं जो एक tijori को रखने संबंधित पूरे नियम है, जिस नियम का पालन कर आप सदैव अपनी tijori को मां लक्ष्मी की कृपा से भरपूर रख सकते हैं। मां लक्ष्मी हमेशा आपके घर व्यवसाय की जगह पर विराजमान रहेगी अगर आप tijori और Almira से संबंधित इन नियमों को मानते हैं। दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार जरूर आपसे कहना चाहूंगी, इसी तरह के सरल सहज उपाय मैं अपने चैनल पर हर रोज आपके लिए लेकर आती हूं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो वीडियोस आपको पसंद आए वो अपने तक ना रखें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो अब बात करती हूं tijori की। tijori अगर उसकी दिशा सही नहीं है तो कभी भी उसमें मां लक्ष्मी नहीं रुकेंगी। सबसे पहले जो जरूरी बात है tijori से संबंधित, किसी Almira को रखने से संबंधित, वो है उसकी दिशा। तो आपको किस दिशा में tijori रखनी चाहिए? tijori रखने की सबसे सही दिशा मानी गई है उत्तर दिशा। उत्तर दिशा यानी कुबेर की दिशा। कुबेर राजा, भगवानों के जो स्वर्ग के राजा हैं उनके खजांची हैं। और अगर उत्तर दिशा में हम tijori का दरवाजा मुंह खोलते हैं तो ऐसी tijori पे, वैसे Almira पे कभी भी मां लक्ष्मी जो है उससे जाती नहीं है, हमेशा विराजमान रहती है, सदैव कृपा बनी रहती है। तो tijori रखना हमें कहाँ चाहिए? सबसे पहली बात जो होती है वो रखनी चाहिए जिसका मुंह उत्तर दिशा में खुले। दक्षिण की दीवार से आप tijori लगाकर रखें जिसका दरवाजा उत्तर दिशा में खुले। ऐसी tijori सबसे शुभता लाती है। tijori अब आपको यह भी बता दूं कहाँ नहीं रखनी चाहिए, ये भी बहुत जरूरी है। tijori आपको कभी भी ऐसी नहीं रखनी चाहिए जिसका मुंह दरवाजा दक्षिण दिशा में खुले। उत्तर की दीवार से लगाकर tijori आपको नहीं रखनी चाहिए। दूसरी जो बात है, tijori और कहाँ रखनी चाहिए? tijori आप रख सकते हैं जहां पर उसका दरवाजा पूर्व दिशा में खुले। पश्चिम दिशा में भी अगर आपके पास वैसी ही जगह है जहां पर मजबूरी है रखनी है तो आप रख सकते हैं। इसे मध्यम शुभ माना गया है लेकिन फिर भी आप रख सकते हैं। कभी भी दक्षिण दिशा में tijori का मुंह खुले ऐसी जगह पर उसे ना रखें। tijori रखते समय एक और खास बात जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए वो ये है कि tijori को कभी भी जमीन पर सतह पर ना रखें जहां पर आप चलते हो, क्योंकि ऐसा माना गया मां लक्ष्मी स्वयं विराजमान होती हैं और ऐसा करना शुभ नहीं होता है। तो tijori जब भी रखें उसे जमीन से थोड़ी ऊंचाई दे दें, थोड़ी आप कोई उसमें नीचे आप कुछ लगा सकते हैं, चाहे लकड़ी का वो तख्ता हो, कुछ भी आप लगा के थोड़ी ऊंचाई दे दें। नहीं कुछ अगर संभव है तो कम से कम एक लाल कपड़ा बिछा दें, तो ऐसा रखना शुभ माना गया है। tijori में क्या हमें रखना चाहिए ये बेहद जरूरी है और ये भी आपको जानना चाहिए जिससे शुभता बनी रहेगी। tijori में हमें रखने चाहिए, हम रखते हैं आमतौर पर, लेकिन हम ये ध्यान नहीं देते कि संख्या क्या है। चांदी के सिक्के, चांदी के सिक्के विषम संख्या में ऑड नंबर्स में हमें रखने चाहिए। पांच रख लें, सात रख लें, ग्यारह रख लें, ये आप tijori में रखें, इसे बहुत शुभ माना गया है। इसे आप लाल कपड़े पर बिछाकर रखें और इसके साथ ही आप कुछ गोमती चक्र रखें। माना जाता है गोमती चक्र जो आप रख रहे हैं वो माँ लक्ष्मी को स्वतः पैसों को अपनी ओर आकर्षित करता है, तो tijori में गोमती चक्र को रखना बहुत शुभ माना गया है। tijori में जहां भी आप पैसे रखते हैं, गहने रखते हैं, वहां एक लाल कपड़ा जरूर बिछा दें, वहां पर कुछ अक्षत भी आप रखें। पूजा के दिनों में जब कोई शुभ मौका हो उस दिन उस लाल कपड़े को और अक्षत को बदल दें, ऐसा करना शुभ माना गया है। tijori में और एक खास बात जो आपको ध्यान देनी है, अगर Almira है आपके घर में तो Almira में एक छोटी tijori भी होती है, उस tijori की अनदेखी ना करें। अगर पैसे आप रख रहे हैं Almira में तो उस tijori को कभी खाली ना रखें, उसमें भी एक लाल कपड़ा बिछाकर उसमें कुछ गहने, कुछ नकदी जरूर रखें। उसे खाली रखना भी शुभ नहीं माना गया है, तो ऐसा आप जरूर करें। मां लक्ष्मी स्वतः आकर्षित होंगी आपकी उस tijori में जहां पर आप इन नियमों का पालन करते हैं। दोस्तों, tijori में क्या रखना है, कैसे रखना है, ये मैंने आपको बताया, और किस दिशा में रखना है, किस दिशा में भूल कर भी नहीं रखना है। अब tijori को अपने व्यवसाय की घर जगह पे या अपने घर में आप कब स्थापित करें, ये भी बहुत जरूरी नियम है tijori Almira से संबंधित। tijori को कड़े वारों में स्थापित नहीं करना चाहिए, जैसे मंगलवार, शनिवार, रविवार। tijori को आप स्थापित करें सोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार और शुक्रवार, इन चार दिनों tijori को स्थापित करना बेहद शुभ माना गया है। तो tijori से जुड़ी हुई जो ये नियम है, इसे अगर आप अपनाते हैं, माँ लक्ष्मी की सदैव आप पर कृपा रहेगी। जो आप मेहनत कर करके जो धन कमा रहे हैं वो आपके घर में रुकेगी, बरकत खुशहाली आपके परिवार में बनी रहेगी। तो दोस्तों, मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। पसंद आए तो दोस्तों, रिश्तेदारों, परिवार तक ज़रूर शेयर करें। इसी तरह की अन्य तमाम जानकारियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।